नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khabhar कार्यक्रम। आज की शुरुआत इस तस्वीर के साथ। इस तस्वीर को भारतीय लोकतंत्र की एक सकारात्मक फोटो या पॉजिटिव फोटो के तौर पर पेश किया जा रहा है। यह फोटो अपने आप में बहुत कुछ बताती है भारतीय राजनीति की मौजूदा स्थिति के बारे में। किस दौर से भारतीय लोकतंत्र गुजर रहा है कि वहां पर अगर एक नेता झमाझम बारिश में खड़े होकर किसी मीटिंग को, सभा को संबोधित करता है, तब वह एक सकारात्मक ढंग से लोग उसे देखते हैं, रिसीव करते हैं। लेकिन उससे भी बड़ी बात, यह तस्वीर जो कह रही है वह उन लोगों के बारे में बता रही है जो इतनी बारिश में, झमाझम बारिश हो रही है, अंधेरा है, लेकिन सैकड़ों की तादाद में भीगते हुए नेता को सुनने के लिए खड़े हुए हैं। शायद ये लोग जो खड़े हुए हैं Rahul Gandhi को सुनने के लिए कर्नाटक में, ये बता रहे हैं अपने आप में कि आज की तारीख में भी अगर ईमानदारी से हस्तक्षेप करने की कोशिश भर की जाए तो जनता तैयार है सुनने के लिए, तैयार है बहुत मुद्दों पर बात करने के लिए। अगर उसे लगता है कि उसके दुख दर्द पर कोई हस्तक्षेप हो रहा है, कोई बातचीत भर हो रही है। Rahul Gandhi की इस तस्वीर जो कि बहुत वायरल हुई, यह वीडियो जो आपको दिखाई दे रहा है, यह बहुत वायरल हुआ। इसको लेकर तमाम तरह की व्याख्याएं, एक्सप्लेनेशंस दिए जा रहे हैं। कुछ लोगों को कुछ और नेता भी याद आ रहे हैं, कई ऐसे नेता भी आ रहे हैं, भाजपा के ऐसे मुख्यमंत्री भी याद आ रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी याद आ रहे हैं, जहां पर एक मुख्यमंत्री को गोदी में उठा के तकरीबन ले जाना पड़ा क्योंकि वह बारिश में अपनी ड्रेस खराब नहीं करना चाहते थे। वहीं दूसरी तरफ देखिए, प्रधानमंत्री को बचाने के लिए किस तरह से छाते की टीम उतरती है। सवाल बहुत साफ है कि Rahul Gandhi ने यह जो तस्वीर भारतीय लोकतंत्र के सामने पेश की है, यह बता रही है कि किस तरह से भारतीय लोकतंत्र में जनता नेता से सीधे रूबरू होने के लिए उतारू है। यह जो पहली तस्वीर है, यह BharatjodoYatra की तस्वीर है जो आपने देखी, और यह BharatjodoYatra प्रेम, मोहब्बत, अमन की बात करते हुए पूरे भारत को, तमाम लोगों को जो भारत में रहते हैं, जोड़ने की बात कह रही है। और यह तस्वीर जो आपको दिखाई दे रही है, यह कोलकाता में हिंदू महासभा के दुर्गा पंडाल से आई है।
हालांकि अब इसमें परिवर्तन कर दिया गया है, लेकिन आप देखिए कि एक तरफ जहां मोहब्बत और प्रेम और जोड़ने की बातें हैं, वहीं दूसरी तरफ जो नफरती एजेंडा है वह महात्मा गांधी को भी बख्शता नहीं है। इस दुर्गा पंडाल में, जो हिंदू महासभा का दुर्गा पंडाल है कोलकाता में, यहां पर गांधी गांधी से जुड़े हुए तकरीबन समान कैरेक्टर को असुरों में बैठाया गया है और दिखाया गया है कि दुर्गा किस तरह से तमाम लोगों का वध कर रही है। आप दुर्गा के असुरों के वध से सहमत असहमत हो सकते हैं, लेकिन जिस सोच के तहत हिंदू महासभा ने गांधी के वध की कल्पना की है, वह हम सब जानते हैं कि असल में उसी तरह की हत्या उन्होंने सिर्फ आज़ादी के बाद नहीं, आज तक वे गांधी की हत्या और नफरत को परोसने का काम कर रहे हैं। पुलिस ने हस्तक्षेप किया तो यहां पर तस्वीर को बदल दिया गया। सवाल सिर्फ Durga Puja का ही नहीं है, सवाल इस नफरती मानसिकता का है। किस तरह से हमारे जो त्योहार, जो प्रेम, मोहब्बत, नृत्य, अलग-अलग विविध रंगों के त्योहार हैं, इन्हें नफरती त्योहार में बदलने के लिए सिर्फ यह नफरती टीम ही नहीं, देश का जो कॉरपोरेट मीडिया है किस तरह से उतारू है, इसकी एक के बाद एक जो मिसाल आ रही है वे अपने आप में शर्मनाक है। ये आज तक के स्टार एंकर सुधीर चौधरी हैं और उनके जैसे जो भक्त टीवी एंकर हैं, इनकी भीड़ अनगिनत है। ये लगातार बाकायदा शो करते हैं, गरबा डांडिया को हिंसा भड़काने वाले शो में तब्दील करते हैं, झूठ पर झूठ परोसते हैं। कहीं से भी इन्हें शर्म नहीं आती कि यह देश का कितना नुकसान कर रहे हैं। वे खुलेआम कहते हैं कि गरबा का इस्तेमाल किस तरह से मुस्लिम लड़के लव जिहाद के लिए करते हैं। और आप देखिए, ये जो होड़ लगी है नफरत फैलाने की, ये कहीं रुकती नहीं है। कर्नाटक के उडुपी में दुर्गा दावण कार्यक्रम में जो संघ और बाकी उग्र हिंदुत्व संगठन से लोग जुड़े हुए हैं, वह रैली निकालते हैं। और इस रैली की फोटो देखिए, वीडियो देखिए, लोग हथियारों से लैस हैं। मामला बहुत साफ है कि ये कौन लोग हैं, इनको हम सब जानते हैं, जो एक खूबसूरत त्योहार को नफरती त्योहार में, बदले के त्योहार में तब्दील करते हैं। क्योंकि यही वो लोग हैं जो ये खबरें नहीं दिखाते हैं कि किस तरह से बंगाल में जो मुस्लिम बहुल इलाका है, वहां पर मुस्लिम समाज Durga Puja का आयोजन करता है।
अब देखिए ना कि ये तमाम चैनल, ये तमाम लोग यह नहीं दिखाते कि विदेश में जब लोग डांडिया करते हैं, गरबा करते हैं, वहाँ पर जहाँ पर ओनर मुसलमान हैं, वहाँ पर कोई किसी को दिक्कत नहीं होती। लेकिन यहीं भारत में उसी मॉल में जब फोटो आती है नमाज पढ़ने की तो हंगामा हो जाता है, बवाल कटता है। सवाल बहुत साफ है कि विदेशों में इतनी बड़ी तादाद में जो भारतीय रहते हैं, जो अपने उत्सव मनाते हैं और वहां पर वहां के लोग जो दूसरे धर्म से जिनका रिश्ता है वह सपोर्ट में खड़े होते हैं, वहां से वे हमारे देश को किस तरह से देखते होंगे, सोचिए। ऊपर वाले ने एक और मौका दिया है, ऊपर वाले ने एक और मौका दिया है Gujarat को। Gujarat के लोगों को सावधान रहना चाहिए, कांग्रेस खत्म हो गई है। इस तरह की एंटी कांग्रेस बैटिंग करते हुए अरविंद केजरीवाल बहुत दिलचस्प नेता के तौर पे दिखाई दे रहे हैं। और तो और वह यह भी दावा करते हैं कि आईबी की रिपोर्ट है कि Gujarat से आम आदमी पार्टी जीत रही है। अब आप देखिए, Gujarat में विधानसभा के चुनाव होने हैं और पूरा माहौल गरमाया हुआ है। इसमें आम आदमी पार्टी बड़ा हस्तक्षेप करने की कोशिश कर रही है, लेकिन कई बार मामला गड़बड़ा भी जाता है। ऑटो वाला जो उनके पक्ष में खड़ा होता है, जो उन्हें खाना खिलाता है अरविंद केजरीवाल को, वह मोदी जी की रैली में भी पहुंचता है और कहता है कि मैं तो मोदी समर्थक हूं। ये दोनों पार्टियां अपने दुश्मन को कांग्रेस के रूप में पहचान रही हैं। दोनों ही चाहती हैं कि कांग्रेस Gujarat से साफ हो जाए। मोदी जी का जो प्रचार है वह दिनों दिन अलग ढंग का रूप अख्तियार करेगा, हम सब जानते हैं। लेकिन यहां पर जो होड़ है, जो रेस लगी है, उसने पॉलिटिकल पार्टीज को, राजनीतिक दलों को बहुत साफ-साफ पहचानने में मदद की है। मिसाल के तौर पर देखिए कि एक तरफ आम आदमी पार्टी जो यह बता रही है कि Gujarat की जनता बहुत थक गई है BJP शासन से, और उससे जो नाराज वोट हैं उसे वह अपनी झोली में ले जाना चाहती है, जो कोई भी राजनीतिक दल करना चाहेगा। लेकिन इसके लिए जो उनका पूरा का पूरा प्रचार तंत्र है, जो पूरे के पूरे तौर तरीके हैं, वह तकरीबन वही हैं जो मोदी जी के या भाजपा के रहे हैं। वहीं भाजपा बहुत बड़े पैमाने पर जो नाराजगी है जमीन पे, उसे पैचअप करने के लिए एक बार फिर मोदी के चेहरे पर ही निर्भर है। और हम सब जानते हैं कि इन चुनाव में मोदी जी देश के प्रधानमंत्री नहीं, Gujarat के प्रधानमंत्री के तौर पर हमारे और आपके सामने आएँगे। चुनाव हो या नफरती एजेंडा, इन सब के बीच हमारे आपके जीवन को बुरी तरह से प्रभावित कर रही है महंगाई। महंगाई की मार पर बहुत कम चर्चा है, लेकिन आने वाले दिन निश्चित तौर पर और ज्यादा खौफनाक होने वाले हैं आम भारतीय नागरिक के लिए। इसकी ठोस वजह है। यह खबर देखिए, यह खबर बता रही है कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था बुरी तरह से लड़खड़ा रही है। वजह बारिश कम होना, असमय बारिश होना, जिससे फसल चौपट हो गई है। चारा की कीमत में आग लगी हुई है। हरा चारा 12 से 15 फीसदी कम हो गया है और सूखा चारा 25 से 26 फीसदी कम हो गया है। यानी गांव में जो लोग पशुपालक हैं उन्हें अपने पशुओं को खिलाने के लिए चारा नहीं मिल रहा और मिल रहा है तो बहुत ज्यादा कीमत पर मिल रहा है। ये जो पूरी अर्थव्यवस्था लड़खड़ाई है, इसका एक और पहलू है जिस पे बात बहुत कम है, वह है गायों में फैली बीमारी, लुम्पी बीमारी जो फैली है, जिससे लाखों की तादाद में गायें प्रभावित हैं। एक लाख से अधिक गायें मर चुकी हैं, लेकिन चारों तरफ खामोशी है। और इसी बीच दिखाई देता है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, उस तक यह खबर पहुंचती है, वह चिंतित होता है। जिस तरह से हमने देखा कि RSS जनरल सेक्रेटरी, महासचिव RSS के जो हैं दत्तात्रेय होसबले, वह बयान देते हैं। यह बयान अपने आप में बहुत कुछ बता रहा है मोदी सरकार के अच्छे दिनों के बारे में। उन्होंने साफ-साफ कहा कि देश में संकट बहुत गहरा है। वह जिक्र करते हैं कि 20 करोड़ लोग अभी भी गरीबी रेखा से नीचे हैं। 23 करोड़ लोग रोजाना महज 375 रुपए से भी कम में जिंदा रहने की कोशिश कर रहे हैं। 4 करोड़ लोग बेरोजगार हैं। 7.6 फीसदी बेरोजगारी दर है। अब आप क्या कहिएगा कि RSS जागी और जागी तो क्यों जागी? इतनी देर लगाई RSS ने, क्योंकि ये सारे आंकड़े जो RSS के महासचिव ने सामने रखे हैं, यह सब हम लोग जानते हैं। यह सरकारी आंकड़े हैं जो बताते हैं कि पिछले 8 साल में मोदी सरकार का जो विकास है वो कहाँ गया है, अंबानी के पास गया है या अडानी के पास गया है। लेकिन RSS का खुलकर सामने आना और सवाल उठाना बता रहा है कि संकट बहुत गहरा है।
और शायद इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह भी है कि उसे दक्षिण से जो खबर मिल रही है कि लोगों में जो बेचैनी है वह विपक्ष की तरफ जो यात्रा चल रही है उसकी तरफ मुड़ सकती है। और आज जब हम बात कर रहे हैं कृषि संकट पर, खेती किसानी पे जो संकट छाया है, तो उसी क्रम में बहुत जरूरी है लखीमपुर खीरी में, उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में एक साल पहले हुई बर्बर घटना को याद करना। हम सब ने देखा था कि जो किसान आंदोलन चल रहा था, खेती किसानी की बदहाली पर मोदी सरकार से हस्तक्षेप की मांग को लेकर चल रहा था, उसके ऊपर किस तरह से लखीमपुर खीरी में केंद्रीय मंत्री अजय मिश्रा टेनी के बेटे अपनी एसयूवी कार किसानों पर चला देते हैं, दौड़ा देते हैं, पांच भारतीय नागरिक मारे जाते हैं। और सबसे बड़ा सवाल यह, यह वीडियो देखिए, यहां पर पीड़ित परिवार की महिला कह रही हैं, रोते हुए इस पूरे मुल्क से कह रही हैं कि कहीं कोई इंसाफ नहीं हुआ, उन्हें मुआवजा नहीं, उन्हें सजा चाहिए, दोषी व्यक्ति उसको सजा हो, क्योंकि हम सब जानते हैं कि इस मंत्री के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की, न मोदी सरकार ने और न योगी सरकार ने।
ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਘਟਨਾ ਹੋਈ ਆ ਉਹ ਉਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ ਆ। ਸਾਨੂੰ ਮਦਦ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਵੀਰ ਦਾ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ।
कोई भी नाइंसाफी चाहे कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, वह हमेशा सत्ता से सवाल करती है, उसे कटघरे में खड़ा रखती है और लोकतंत्र की यही सबसे बड़ी कसौटी है। शुक्रिया।